हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आलू पालक की चटपटी सब्जी। जो बच्चे पालक खाना पसंद नहीं करते, आप इस तरीके से पालक को बनाइए जिससे बच्चे बहुत ही स्वाद से इसको खाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले ली है 500 ग्राम पालक, जिसके मैंने सारे डंठल साफ करके इसको अच्छे से वॉश कर लिया है, क्योंकि पालक में बहुत सारी मिट्टी होती है। और अब हमने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं और हमने इसको बड़ा-बड़ा मोटे-मोटे पीसेस में हमने यहाँ पर कट कर लिया है। और अब हम ले लेंगे पालक की बंचेस को इस तरीके से, और यहाँ पर अपनी नाइफ की हेल्प से इस तरह छोटा-छोटा एकदम बारीक-बारीक सा हम इसको यहाँ पर कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से हमें अपनी सारी पालक कट कर लेनी है। तो आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर अपनी पालक को यहाँ पर कर लिया है कट। तो सारी पालक हमने यहाँ पर काट ली है और अब चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर ले ली है मैंने एक कढ़ाई और उसमें ऐड कर देंगे दो टेबल स्पून यहाँ पर हमने ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल हमारा हो गया है गरम। अब ऐड कर देंगे इसमें थोड़ा सा जीरा और यहाँ पर बारीक कटे हुए लहसुन हम इसमें ऐड कर देंगे। तो लहसुन को हम इसी तरह से थोड़ा सा भून लेंगे। तो लहसुन अब हमारे यहाँ पर भुन गया है और अब हम ऐड कर देते हैं एक बारीक कटी हुई प्याज। तो इसको भी हम भून लेंगे थोड़ा सा। ऐड कर देते हैं दो हरी मिर्च हमने यहाँ पर काट कर इसमें ऐड कर दी है। आप चाहे तो हरी मिर्च को लंबी साइज में कट करके इसमें ऐड कर सकते हैं। तो हम इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। प्याज हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूननी है, क्योंकि ये आलू के साथ भुनने के बाद ये जल जाएगी, इसलिए हम इसको थोड़ा सा कम भूनेंगे। तो ऐड कर देते हैं हम आलू। तो आलू को भी इसी के साथ हम अच्छे से भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब आलू को हमने यहाँ पर भून लिया है और इसको दो मिनट ढककर पका देंगे, जिससे आलू हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। दो मिनट हो गए हैं यहाँ पर। अब हम आलू को देख चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आलू हमारे फिफ्टी परसेंट के आसपास यहाँ तक हमारे आलू पक गए हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देते हैं कुछ सूखे मसाले। तो सूखे मसालों में यहाँ पर हमने वन थर्ड टेबल स्पून हमने यहाँ पर चिली फ्लेक्स ले लिया है और वन टेबल स्पून यहाँ पर ले लिया है धनिया पाउडर, आधा टेबल स्पून हमने ले लिया है हल्दी पाउडर। तो इन सारी चीज़ों को कर देंगे अच्छे से मिक्स और इनको थोड़ा सा चलाते हुए इसको थोड़ा सा भून लेंगे, जिससे मसालों का कच्चापन अच्छे से निकल जाएगा।
तो फ्रेंड्स, मसाले हमारे यहाँ पर भून गए हैं और अब हम इसमें ऐड कर देते हैं एक टमाटर। बड़े साइज़ का हमने यहाँ पर टमाटर ले लिया है और हम इसको भी आलू के साथ अच्छे से भूनेंगे और इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा सा नमक। नमक अपने टेस्ट के अनुसार आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। टमाटर के साथ हमने नमक ऐड कर दिया जिससे टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इसी तरीके से हम थोड़ा सा एक मिनट से भी कम हम यहाँ पर इसको ढक देंगे जिससे टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे टमाटर भी यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और अच्छे से मिक्स हो रहे हैं। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा टमाटर गल गया है यहाँ पर। तो अब हम आलूओं में इसमें ऐड कर देते हैं कटी हुई कटी हुई पालक। तो फ्रेंड्स, पालक आपको यहाँ पर बहुत काफ़ी ज़्यादा लग रही है, बट वो ज़्यादा नहीं है इसको, क्योंकि पालक में बहुत ज़्यादा पानी होता है इसलिए काफ़ी ज़्यादा लगती है। इस अभी बहुत कम हो जाएगी ये। तो इसको हम एक मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे जिससे हमारी पालक अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी पालक हो गई है सॉफ्ट। अब हम इसको अच्छे से चला देंगे। पालक ने बहुत सारा पानी रिलीज कर दिया है। तो इसी तरीके से आलू मसाले को हम पालक के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए चला देंगे। तो देखिए हमारे पालक ने पानी बहुत ज़्यादा रिलीज़ कर दिया है। तो यहाँ पर हम इसी तरह से चलाते हुए, अब हमें इसको ढकना नहीं है, हम इसी तरह से इसको पकाएंगे। इसका पानी सुखाते हुए हमें इसको चलाते रहना है। तो हम कर लेते हैं आलू को चेक। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे आलू अच्छे से पक गए हैं। अब बाकी का बचा हुआ पानी हमें इसका जलाना है यहाँ पर। तो इसी तरह हमें एक दो मिनट तक इसको चलाते हुए इसका पानी सुखाएंगे इसका। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारी पालक का सारा पानी हो गया ख़त्म। तो पाल, आलू पालक हमारे यहाँ पर बनकर हो गए हैं रेडी। अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे ऑफ और अब हम इसको गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से आलू पालक की सब्ज़ी बनाइए, इससे आपके बच्चे इसको आलू पालक को खाना बहुत पसंद करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो थोड़ा भी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।